आज हम बनाएँगे शकरकंदी की चाट, जो कि दिल्ली का Famous Street Food है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। आज आपको दो तरीके से बना के दिखाऊँगी, जो आप सभी को भी बहुत पसंद आएगा और छोटी मोटी भूख के लिए ये एकदम परफेक्ट स्नैक है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जहाँ मैंने एक किलो शकरकंदी, जिसे पहले से स्टीम करके रखा हुआ है, और इसमें डालने के लिए प्याज, टमाटर, खीरा, नींबू और एक हरी मिर्च ली है और इमली जो है मैंने पहले से सोक करके रखी हुई है, आधे घंटे के लिए सोक कर दीजिए तो एकदम इसका पल्प जो है सॉफ्ट हो जाता है। तो सबसे पहला तरीका जो है वो एकदम सिंपल, जैसे हम मार्केट में खाते हैं वैसे ही बनाएँगे। तो एक बड़ा सा बाउल ले लेना है आपने और जितनी भी आपको शकरकंदी चाहिए ऐसे आपने पीसेस में कट कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, शकरकंदी हमेशा स्टीम करके ही बनाइए, मीन्स बॉयल मत कीजिए। तो इसको क्या करना है कि अपने पतीले में पानी डालना है, इसके ऊपर कोई भी स्ट्रेनर रख दीजिए और ये जो शकरकंदी है ऐसे रख के उसको स्टीम कर लेना। पंद्रह मिनट में बहुत अच्छे से स्टीम हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ एक नींबू का रस डालना है आपने। तो आज मेरे पास वो लेमन स्क्वीज़र नहीं मिल रहा था, तो आपने ऐसे निकाल लेना है, जितने बीजे है वो ऊपर रह जाएँगे और जूस जो है एकदम आपको नीचे पूरा प्योर मिल जाएगा और बीजे जो है आप अलग कर सकते हैं। अगर आपके पास लेमन स्क्वीज़र है तो उसमें भी आप नींबू निचोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने खट्टा कितना करना है उसी हिसाब से आपने नींबू डालने हैं। जहाँ मैं एक नींबू का रस डाल रही हूँ, दो मैंने शकरकंदी डाली थी। ठीक है, तो अब जो इमली का पल्प है इसको अच्छे से आपने मसल देना है और इसको भी आपने थोड़ा हाथ से छान के डाल दीजिए। कितना डालना है वो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग, ये कम या ज़्यादा, तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल रही हूँ। और इसमें डालना है काला नमक, आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालना है। जहाँ आधा चम्मच मैं काला नमक डाल रही हूँ और आधा चम्मच जो है भुना हुआ जीरा डाल रही हूँ। तो इनको अच्छी तरह से आपने मिक्स कर देना है। अगर आपको थोड़ा और ज़्यादा चटपटा पसंद है तो इसके ऊपर चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन जो बच्चों के लिए एकदम परफेक्ट है तो इसलिए इसमें कुछ ऐसे एक्स्ट्रा नहीं मैंने डाला है। तो चलिए इसको सर्व कर देते हैं। और फ्रेंड्स, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना कि आप ये शकरकंदी को पहले से बॉयल करके रखिए और बच्चे जब भी बाहर से खेल के आते हैं या स्कूल से आते हैं तो इसे बना के आप दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए इसको मैं रखती हूँ साइड में और मेरा बेटा अभी मांग रहा है तो इसको मैं दे आती हूँ और सेकंड तरीका आपको दिखाती हूँ जो कि आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो सेम मैंने बाउल ले लिया है, इसी में जितना मुझे चाहिए शकरकंदी उतना मैं काट लूँगी। तो फ्रेंड्स, आप ना शकरकंदी को स्टीम करके पहले से फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी आपको चाट बनानी है फटाफट आप बना सकते हैं। तो एक इसमें खीरा डालेंगे, ऐसे ही मैंने चार चार पीसेस कर लिए हैं और इसको फिर बारीक बारीक हमने कट कर लेना है। और इसमें और भी आप बहुत कुछ डाल सकते हैं, जैसे स्प्राउटेड दाल है, पनीर है, वो भी आप डाल सकते हैं। तो अभी जो मेरे पास था वो मैंने डाल रही हूँ। तो खीरा मैंने पूरा इसमें डाल दिया। उसके बाद प्याज जो है ऐसे बारीक बारीक आपने कट कर लेना है।
तो सारा प्याज मैंने काटने के बाद उसमें फिर डालेंगे हम एक हरी मिर्च डालनी है। तो मिर्च भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधी हरी मिर्च क्योंकि ये काफ़ी तीखी है। अगर आपको मार्केट जैसी चटपटी तीखी चाट पसंद है ना तो पूरी हरी मिर्च डालिए, लाल मिर्च और काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। टोटली आपका टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसा पसंद है, तीखा पसंद है, मसालेदार पसंद है तो मसाले ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं उतना मसालेदार नहीं खाती हूँ तो इसलिए मिनिमम मसाले में डालती हूँ। तो अब आपने लेना है एक मीडियम साइज़ का टमाटर, थोड़ा हार्ड टमाटर लेना है, सॉफ्ट नहीं लेना है, और ऐसे बारीक बारीक कट करके डाल देना है। तो टमाटर हमारा कट चुका है अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। अच्छे से वॉश करके आपने इसे बारीक बारीक कट करके डालना है। चाट में जो हरा धनिया ना, इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आ जाता है। तो सब चीज़ें कट करने के बाद फ्रेंड्स अब हम इसमें ऐड करेंगे दो नींबू का रस। तो चाहो तो नींबू का रस थोड़ा कम भी कर सकते हैं अगर आपको मतलब खट्टा उतना नहीं पसंद है, क्योंकि हमने इसमें इमली का पल्प भी डालना है। तो फ्रेंड चाहो तो इसमें एक चम्मच पाउडर शुगर भी डाल सकते हैं, थोड़ी खट्टी मीठी जो हमारी चाट बन जाएगी। तो फ्रेंड्स अब सब चीज़ें मिक्स करने के बाद थोड़ा डालना है इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक और काला नमक और वाइट नमक दोनों डाल सकते हैं। और ताज़ा भुना हुआ पिसा हुआ जो जीरा डालेंगे ना फ्रेंड, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बहुत महकता है ये जीरा। तो सब चीज़ों को अपने अच्छे से मिक्स कर देना और यहाँ देखिए कितनी बढ़िया हमारी चाट बन के रेडी हुई है। लंच डिनर जब आप सर्व करते हैं तो इसे साइड डिश के रूप में सर्व कर सकते हैं। जिसको खिलाएंगे वो तो आपका फ़ैन हो जाएगा, भाई इतनी बढ़िया चाट मार्केट से भी ज़्यादा और इतनी हेल्दी चाट। तो चलिए अब हम डालेंगे इसमें इमली का पल्प, ये भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ऐसे आपने जैसे मार्केट में करते हैं ना, हिला हिला के मिक्स करते हैं, ऐसे ही आपने मिक्स करना है, इससे अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो फ्रेंड आप इसके ऊपर थोड़ा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कैसा खाना है। ठीक है, मैं एकदम सिंपल नॉर्मल खाती हूँ, एकदम मिनिमम मसाले के साथ। तो आपने ऐसे बनाना है। अगर आपको तीखा पसंद है तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले डाल सकते हैं। तो जल्दी से मार्केट में जाइए और ये शकरकंदी लेके आइए, क्योंकि अभी काफ़ी सीज़न है, तो इसलिए आप बनाइए, खाइए और मुझे प्यारा सा कमेंट शेयर करना कि आपने बनाया तो आपको कैसा लगा। तो शकरकंदी जो है आप स्टीम भी कर सकते हैं, बॉईल भी कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। अगर आप बॉईल करते हैं उसमें थोड़ा पानी आ जाता है, अगर स्टीम करते हो तो एकदम सूखी सूखी हमारी जो है जो शकरकंदी है वो स्टीम होती है। तो चलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी रेसिपी जब ब्लॉग के साथ। Okay, bye bye.